चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ।
दुनिया के 60 परसेंट लेक अकेले कनाडा में है। चीन के लोगों ने सबसे पहले चाय पीना शुरू किया। ऐसा कहा जाता है कि 4700 साल पहले चीन के एक राजा सैन नूंग के सामने रखे गए पानी के प्याले में चाय की कुछ सूखी पत्तियाँ आकर गिरी, जिससे पानी में रंग आ गया। जब राजा ने उसको जरा सा पिया तो उन्हें बहुत पसंद आया और तभी से चाय का सफ़र शुरू होता है। हांगकांग में लोगों की ये मान्यता है कि ड्रैगन का रास्ता रोकना अपशगुन है, जिससे बैड लक आता है। इसी बात को ध्यान में रखकर हांगकांग में सभी ऊँची इमारतों में एक होल बनाया जाता है ताकि इमारत ड्रैगन का रास्ता ना रोके और ड्रैगन उन होल से गुजर कर जा सके। नॉर्वे में क्रिसमस की शाम को लोग झाड़ू छुपा कर रख देते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस दिन चुड़ैल घूमने निकलती है और कहीं वो झाड़ू चुरा कर ना ले जाएँ। इजराइल में 18 साल से ज़्यादा उम्र के नागरिकों को सेना सेवा करनी पड़ती है। सिर्फ धार्मिक, विकलांग या मनोरोगियों को इससे छूट है। ऑस्ट्रिया में स्थित ग्रीन लेक सर्दियों में एक सूखा पार्क होता है, जबकि गर्मी और बरसात के मौसम में ये 10 मीटर गहरी झील बन जाती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि सिंगापुर दुनिया का पहला और एकमात्र ऐसा देश है जिसे अपने मर्जी के बिना आज़ादी मिली है। इसे 1965 में मलेशिया से अलग कर दिया गया था। इटली में परछाई पर भी टैक्स लगता है। यदि किसी दुकान के बोर्ड या दुकान की किसी भी चीज़ की परछाई सड़क पर पड़ती है तो उस दुकान के मालिक को शैडो टैक्स के रूप में सालाना 100 यूरो देने पड़ते हैं। और हमारे भारत में पूरी की पूरी दुकान ही सड़क पर लग जाती है। नजत बेलकासन भेड़ बकरियाँ चलाने वाली बनी फ्रांस की पहली महिला शिक्षा मंत्री। नजत जब चार साल की थी तब उन्हें पास के कुएँ से पानी भरकर लाने के लिए मजबूर होना पड़ता था। नजत का परिवार बकरियों का दूध बेचकर अपना घर चलाता था।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
पंजाबी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया के पब्लिक स्कूलों में पढ़ाई जाने वाली सबसे नई भाषा बनने जा रही है। ऑस्ट्रेलिया सरकार ने स्कूलों में पंजाबी भाषा का शामिल करने का फैसला किया है। ऑस्ट्रेलिया के शिक्षा मंत्री सू एलेरी ने कहा कि ऑस्ट्रेलिया में स्टूडेंट को पंजाबी पढ़ने का विकल्प दिया जाएगा।